Hello everyone, welcome to a class of cost accounting, reconciliation and cost of financial account. Topic है हमारा fifth semester TYBCom. Today is our seventh lecture, यानी आप सम करेंगे question number six. Previous video I button में चेक करें, डिस्क्रिप्शन में लिंक है वो भी चेक करें। इंट्रोडक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है, वर्किंग नोट इंपॉर्टेंट है। वर्किंग नोट हर सम में बताया तो मैंने हर वीडियो में बताया मैंने कि आपका वर्किंग नोट बहुत इंपॉर्टेंट है, यानी वर्किंग नोट यानी sign, add less add less किस में लिखना है आपको, तो आपको सम याद रखना है। प्रॉफिट से शुरू हो रहा है, लॉस से शुरू हो रहा है, कॉस्टिंग या फाइनेंस डिपेंड करता है। तो हर चीज़ में ये वर्किंग नोट काम आती है। आज क्वेश्चन नंबर सिक्स है, देखते हैं क्या है हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स में है, from the following particular prepare reconciliation statement of Messrs X Y Z of the company thirty June fourteen. Heading आपको वही लिखनी है, अगर डेट दिया है, नहीं दिया है तो reconciliation statement as on dash. Net profit as per finance दिया हुआ है, यानी आपका सम शुरू होगा net profit as per finance. तो फाइनेंशियल प्रॉफिट लिखना है आपको। ऐड और लेस दो पार्ट है हमारे, कौन ऐड में जाएगा कौन लेस में जाएगा ये बताएगा हमारा वर्किंग नोट। तो फाइनेंशियल प्रॉफिट का वर्किंग नोट ये रहा। साइन इंपॉर्टेंट है, less add add less, debit वाले लेस में, क्रेडिट वाले ऐड में। फाइनेंशियल के लिए डेबिट वाले ऐड में, क्रेडिट वाले लेस में। आपको डेबिट क्रेडिट याद होना चाहिए, साइन एक बार लिख दिया हो गया। डेबिट क्रेडिट सही सही लोकेशन आप लेके जा रहे हो तो आपको साइन ऑटोमेटिकली बता देगा भाई ऐड में क्या आएगा और लेस में क्या आएगा। तो क्या बोलते हैं, अपनी पहली एंट्री है income tax provision financial entry, इसे फाइनेंस में लिखी जाती है। और ये हमारा एक्सपेंस है, डेबिट है, डेबिट का साइन है ऐड, यानी थर्टी थाउजेंड आपको ऐड में लिखना है, सिंपल है। Material purchase five thousand unit were recorded in cost at standard cost twenty four, whereas finance it was recorded at twenty-two per unit. Material purchase किया गया, बहुत अच्छी बात है। एक्सपेंस है, बहुत अच्छी बात है। यूनिट है पाँच हजार, कॉस्ट में रेट लगा ट्वेंटी फोर का, फाइनेंस में रेट लगा ट्वेंटी टू का। तो पहला हम लोग अमाउंट निकाल लेते कि एक्चुअल अमाउंट है कितना, क्योंकि हमें अमाउंट का डिफरेंस बताना है। तो अमाउंट क्या बोलते हैं, कॉस्ट के लिए five thousand into twenty four that comes to one lakh twenty, और फाइनेंस के लिए five thousand into twenty two that comes to one lakh ten thousand. तो दो फिगर मिल गया अपने को बच्चों। अभी सिंपल है, रूल लगाते हैं माइनस प्लस का। मटेरियल परचेज यानी एक्सपेंस है, फाइनेंस और कॉस्ट दोनों का एक्सपेंस है, दोनों डेबिट है।
Cost का है वन लाख ट्वेंटी, Cost का साइन है माइनस, लेस साइन डालेंगे। और फाइनेंस में भी डेबिट है, फाइनेंस का साइन है ऐड, तो वन लाख टेन के सामने ऐड डाल दो। तो बच्चों अब यहाँ पे सिंपल है भाई, माइनस प्लस करेंगे, डिफरेंस दस हजार का आएगा। अब बताओ माइनस साइन बढ़ा है कि प्लस, माइनस वन ट्वेंटी बढ़ा है, तो जो डिफरेंस दस हजार आया है वो जाएगा लेस में। ये चीजें आपको ध्यान देनी है हर सम में, साइन पे बहुत इंपॉर्टेंट है आपका। क्या बोलते हैं अगला है old bad debt recovered. Bad debt is expense but it is recovered, now it is my income. और ये फाइनेंशियल एंट्री है सिर्फ और सिर्फ फाइनेंस में क्रेडिट, क्रेडिट का साइन है लेस, तो ट्वेंटी थाउजेंड फाइव हंड्रेड जाएगा लेस की हेडिंग में। Same way loss on sale of furniture, again financial entry है, लॉस बढ़ा रहा है, फाइनेंस है loss, debit all expense losses, यानी वो जाएगा ऐड में फोर वन टू जीरो। तो इस तरह से बहुत सिंपल तरीके से हो गया। यहाँ पे एक छोटा सा ये वर्किंग नोट था, कैलकुलेशन है, आगे और भी सम करेंगे जिसमें आपको प्रॉपर Cost Sheet बनानी पड़ेगी, प्रॉपर फाइनेंशियल यानी पीएनएल अकाउंट बनाना पड़ेगा। तो अगले, अ, वीडियो में इंशाल्लाह हम लोग कॉस्टिंग यानी Cost Sheet पूरा बनाएंगे, पीएनएल भी बनाएंगे, फिर Reconciliation करेंगे। ये इनिशियल है, एक दो सम हमने किए प्रैक्टिस तौर पे। तो अब लास्ट स्टेज है हमारा बच्चों, क्या करेंगे, टोटल को बाहर करेंगे। ऐड का टोटल है थर्टी फोर वन ट्वेंटी और लेस का टोटल है थर्टी थाउजेंड फाइव हंड्रेड। अब थर्टी फोर वन ट्वेंटी क्या करना है बच्चों, अपने को ऐड करना है, तो ऐड साइन डाल दें इसको। किससे ऐड करना है, फोर्टी थ्री फोर्टी से थर्टी फोर वन ट्वेंटी को प्लस करना है, तो it comes to seventy four four sixty. Seventy four four sixty में से थर्टी थाउजेंड फाइव हंड्रेड को क्या करना है, लेस करना है। तो लेस कर देते हैं तो अपना आंसर आता है forty three nine sixty and this is your costing profit. Sum शुरू हुआ फाइनेंशियल प्रॉफिट से, खत्म हुआ कॉस्टिंग प्रॉफिट से। ये वापस से बोला आपको, मैंने इंट्रोडक्शन में बताया था कि ये जो आंसर आता है आपका, इसका साइन आपको देखना है, प्लस है कि माइनस है। ये प्लस साइन है बच्चों, तो यानी फाइनेंशियल प्रॉफिट, कॉस्टिंग प्रॉफिट। अगर ये साइन माइनस होता, फॉर एग्जाम्पल थर्टी फाइव हंड्रेड के जगह पे यहाँ पे वन लाख होता और सेवेंटी फोर में से वन लाख माइनस के, बट ऑब्वियस आंसर नेगेटिव आएगा।
अगर यह आंसर नेगेटिव आ गया तो फाइनेंशियल प्रॉफिट से शुरू किया तो फिर कॉस्टिंग प्रॉफिट नहीं लिख सकते, कॉस्टिंग लॉस लिखना पड़ेगा। तो ये फिगर पे भी आपको ध्यान देना है। अगर ये आंसर पॉजिटिव आ रहा है तो फाइनेंशियल प्रॉफिट कॉस्टिंग प्रॉफिट, अगर ये आंसर नेगेटिव आया तो फाइनेंशियल प्रॉफिट शुरू हो रहा है तो कॉस्टिंग ही रहेगा, फाइनेंस का अपोजिट कॉस्टिंग ही रहेगा, बट प्रॉफिट के जगह पे आपको लॉस लिखना पड़ेगा अगर ये नेगेटिव आया तो। आगे चलेंगे हम, एक दो सम आएगा वहां पे, तो ये चीज को आपको ध्यान देना है। फिलहाल यहां तक कोई डाउट नहीं, इंशाल्लाह आपको नेक्स्ट वीडियो में जल्दी मिलेंगे। Thank you, thank you for watching the video, God bless you.